अप्रेंट्स मैं हूँ शिल्पा और मेरे चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपके साथ शियर करूंगी फेशियल वह भी सिरफ दस उर्पे में मैंने यहाँ पे जो भी जमान यूज के वह मैंने सिरफ और सिरफ दस उर्पे में लिए सबसे पहले मुझे अपना फेस अपना अच्छी तरह से बयां यह दूसरी आदि अपना फेस क्लीन कर लिए से पहले आपको अपना अच्छी तरह से इस जो मैं अपना क्लीन फीह करना चाहिए आप मुझे अपको अपना क्लीन पदधा लेनी है, स्टीम लेनी है, तू से थ्री मिनट्स के लिए आप स्टीम लेजिए, यह देखे फ्रेंट्स मैंने स्टीम ले लिए, अब मुझे स्क्रब करने है, स्क्रब करने के लिए मैंने यहाँ पर हिमाल लिया, केसर स्क्रब लिया है, इसे भी मैंने सिरफ और सिरफ दस उर् में अपने local market store से बाहिकि है बहुत خण है हिमालिया के products आप सब को पता है कि बहुत ही अच्छे होते हैं इक माले के सब अच्छे होते हैं काफी जादा इसकी quantity है जस्ट और जस्ट 10 रूपीज में दो बार आप असानी से ये स्क्रब कर सकते हैं अच्छी तरह से मैंने अपने पूरे फेस पे स्क्रब किया है इससे जो भी ब्लैकेट्स की प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाएगी अगर आपकी स्किन में पिम्पल्स बहुत ज़्यादा है तो आप स्क्रब को औवाइड भी कर सकते हैं त्री या फूर मिनट्स के लिए आपको स्क्रब करना है और फिर आप अपना फेस वाश कर लीजिए यह देखे मैंने अपना face wash कर लिया और एक clean towel की help से मैंने अपना face clean कर लिया है अब मुझे toning करनी है इसके लिए मैंने गुलाब जल as a toner यूज किया है गुलाब जल यह मैंने डाबर का गुलाब जल लिया है इसका price 15 रुपीज है बट मुझे सिर्फ just 10 रुपीज में यह मिला है cotton से मैंने थोड़ा सा rose water लिया है और अपने face पे अच्छी तरह से as a toner यूज कर रही हूँ अपने lips पे अपने पूरे face पे आपको just 10 रुपीज में इतना अच्छा result मिलेगा आपका face इतना ज़्यादा clean and clear हो जो जाएगा क्योंकि जो भी हमने यहाँ पे product यूज की है वो कोई ऐसे वैसे product नहीं है हिमालेया के बहुत ही अच्छे product है डाबर का गुलाब जल है और peer shop है यह अब मैंने यहाँ पे हिमालेया की cream लिए यह भी केसर cream है इसे मैंने सिरफ 8 रुपे में खरीद है just or just 8 रुपीज में अपने local market store से ही इसकी smell इतनी अच्छी इसकी fragrance है थोड़ी सी मैंने ज़्यादा इसकी quantity नहीं ली क्योंकि summer है अच्छी तरह से मैंने इसकी massage किया अपने पूरे face पर और neck पे 5 minutes के लिए आपको इसकी अच्छी तरह से massage करनी है साथ साथ में मैंने rose water भी add किया अच्छी तरह से अपने पूरे face पर इसकी massage करनी है आप ये सारा समान अपने local market store से बड़े ही असानी से ले सकते हैं और घर पर ही आप बहुत अच्छा facial कर सकते हैं आपको पार्लर जाने के भी जरूरत नहीं है एक बर आप जरूरी से ट्राइ करके देखिए सारे product बहुत ही अच्छी हैं और ये सारे जो product हैं इनमें केसर एड है तो केसर आपको पता ही है कि हमारे चहरे पर कितने ज़दा निखार का काम करता है तो मैंने मसाज कर लिया है अब मुझे अपने face पर pack अप्लाई करना है ये हिमालिया का केसर पैक है इसे भी मैंने पहले अपने हाथ पे लिया और थोड़ा सा इसमें rose water एड किया है और इसे अच्छी तरह से mix करके मैंने अपने पूरे face पर इसे लगाया है बहुत ही अच्छा वाला ये pack है इसमें हिमालिया का एक mud pack भी आता है और एक I think neem pack भी है वो भी बहुत ही अच्छा वाला pack है बट मैंने यहाँ पर सारा समान केसर का ही लिया था केसर का ही pack केसर का ही scrub and massage cream अपने पूरे face पर मैंने इसे लगा लिया है 15 minutes के लिए आप इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए और after 15 minutes आप अपना face wash कर लीजिए तो friends मैंने अपना face wash कर लिया है आप खुद देख सकते हैं कि आपको मेरा face कितना clean and clear लग रहा है पहले मेरी skin कितनी dull थी और अब मेरी skin कितनी glowing लग रही है आप भी ज़रूर इसे घर पर try कीजिए तो friends अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे helpful लगे तो please मेरे चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए अपने friends and family के साथ share कीजिए मिलती हूँ अपनी next वीडियो के साथ अब तक लिए thank you bye